ऑल ऑल डियर कमांडोज, बहुत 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 धन्यवाद। मैं आप सबका धन्यवाद इसलिए करना चाहता हूं कि ZERO Loss Intraday Strategy part first को आपने बहुत अच्छी तरीके से रिस्पांस दिया है, उसको आपके इन आपके ट्रेडिंग स्टाइल में उसको आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो और उसको आप इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हो। ये सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा। एक ही दिन हुआ है स्ट्रैटेजी डाल के, लेकिन बहुत लोगों ने अप्रिसिएट किया है। अभी सभी चा, <clears throat> Chart Commando ने इसको अप्रिसिएट किया है। कुछ कमांडो ने तो इसको बैक टेस्ट करके इसकी एक्यूरेसी भी निकाली है। कुछ कमांडोज को 70% से ज़्यादा एक्यूरेसी आई है, कुछ को 80% से ज़्यादा एक्यूरेसी आई है। ये एक्यूरेसी हमारी trading psychology, रिस्क रिवार्ड और बाकी जो चीज़ें पर्सनल होती है उस पर डिपेंड होती है। और आ, तो इस तरीके से उन्होंने लिया है। कुछ चार्ट कमांडोज ने तो ZERO Loss Strategy से प्रॉफिट भी कमाया है आज के दिन, और बहुत सारे स्क्रीनशॉट भी मुझे भेजे हैं। लेकिन हमारा जो रूल है Chart Commando का कि दूसरे के स्क्रीनशॉट हमें शेयर नहीं करने हैं, या खुद के भी बड़े-बड़े स्क्रीनशॉट हो या छोटे हो, आ, हमें परसेंटेज में खाली बात करना है और स्पैमिंग नहीं करना है। इसीलिए स्क्रीनशॉट हम किसी के शेयर नहीं करते हैं। शुरू में करते थे, बाद में वो बंद कर दिया। इस तरीके से <clears throat> मैं सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं उन कमांडोज को जिन्होंने इस स्ट्रैटेजी का यूज़ करके प्रॉफिट भी शुरू कर दिया है। तो अगर आपको भी प्रॉफिट हुआ है, आप भी उस कमांडोज में हो, तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइए कि आपको स्ट्रैटेजी कैसी लगी और आपको कितना प्रॉफिट हुआ। अगर आपको प्रॉफिट हुआ है तो बिल्कुल कमेंट करिए फ्रेंड्स, बराबर। और कमेंट में बताइए, स्क्रीनशॉट देने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप हौसला अफजाई आपकी भी होगी और आपके कमेंट का मैं हमेशा रिस्पेक्ट करता हूं, आपको पता है। तो इस पार्ट में शॉर्ट सेलिंग स्ट्रेटेजी हम देखेंगे। ये ZERO Loss Intraday Strategy में ही शॉर्ट कैसे करते हैं उसके बारे में हम देखेंगे। और लास्ट में आपकी जो क्वेरीज आई है कमेंट्स में उसके मैं जवाब दूंगा और बहुत ही इम्पोर्टेंट जवाब है वो, और आप इसलिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। Welcome back to your own channel Chart Commando friends. ये मैं आपको ZERO Loss Strategy intraday strategy के पार्ट सेकंड में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं फ्रेंड्स। और डायरेक्टली हम सब्जेक्ट पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, हमने पार्ट वन में देखा था कि बाय तरफ बाय तरफ की ZERO Loss Intraday Strategy कैसे अप्लाई करें। अगर वो आपने नहीं देखा होगा तो स्टार्टिंग में ही मैं आई बटन पे वो लिंक दे देता हूँ, वो जाके पहले देखिए।
और आपको प्लेलिस्ट में भी वो मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए ये स्ट्रैटेजी के लिए रिक्वायरमेंट क्या है, जो पहले स्ट्रैटेजी के लिए थी वही रिक्वायरमेंट है। पार्ट वन में मैंने डिटेल बताया है, इसमें भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बेसिक नॉलेज आपको आरएसआई का चाहिए, इसमें कुछ रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है। और ये आरएसआई का वीडियो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, डिस्क्रिप्शन में गूगल ड्राइव की लिंक है, वहाँ पे फ्री में कोर्सेज, प्रीमियम कोर्सेज जो जो मैंने ऑलरेडी अपलोड करे हैं, लेकिन मैंने सीरियली आपको Technical Analysis कोर्स करना है तो वहाँ पे जा सकते हो, आपको स्विंग ट्रेडिंग का कोर्स करना है वहाँ पे जा सकते हो। तो इस तरीके से प्राइस एक्शन का कोर्स करना है तो वहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन में एक पीडीएफ गूगल ड्राइव की लिंक दी है, वहाँ पे खाली क्लिक क्लिक करते जाओगे तो आपके प्रीमियम कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। आपको लाखों के नॉलेज बाहर लाखों रुपए देने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे फ्री में आप आ, सीख सकते हो। इसलिए डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पे वो गूगल ड्राइव का लिंक होगा, उसको क्लिक करके सीरियली वीडियोस देखिए। इसके बाद देखिए आपको वी वैप का भी नॉलेज चाहिए, वहाँ पे मैंने वी वैप का तीन तीन वीडियो का थ्री वीडियोस का कोर्स दिया है फ्रेंड्स। दुनिया में एक ही जगह पे इतना सारा नॉलेज वी वैप के बारे में आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये मुझे नहीं, हमारे Chart Commando फैमिली के हर मेंबर को ये गारंटी है। इसके बाद देखिए बेसिक नॉलेज हमें चाहिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में, तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का भी वीडियो उस ड्राइव में है और आप प्लेलिस्ट में भी उसको सर्च कर सकते हो फ्रेंड्स। इस तरीके से ये हमारी रिक्वायरमेंट है। उसके बाद हमें ट्रेडिंग सेटअप जो लगाना है वो प्लेटफॉर्म उसी तरीके से Trading View का यूज़ करिए या योर ब्रोकर का यूज़ करिए। आपके ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे इसमें एक दिक्कत आ सकती है, वो मैं लास्ट में क्वेरी आपको क्लियर कर दूंगा। पिछले स्ट्रेटेजी में लोगों को पाँच मिनट पंद्रह मिनट में कंफ्यूजन हो रहा था, मैंने क्लियरली बताया है फ्रेंड्स कि पंद्रह मिनट आप खाली ट्रेन देखने के लिए, ट्रेन राइड करने के लिए, पिरामिडिंग के लिए यूज़ करिए। और जब भी आपको एंट्री लेनी है तो आपको पाँच मिनट के कैंडल से ही एंट्री लेनी है। ये और एक बार मैं बता देता हूँ। और यहाँ से मैंने पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम हटा दिया है, आप ओनली फाइव मिनट का ही यूज़ करिए और उससे आपको कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। और इसमें चार्ट जो लगाना है, हमें कैंडलस्टिक का चार्ट लगाना है। इंडिकेटर का सेटअप, जो बहुत जनों की क्वेरी आई है कि वो किस तरीके से इंडिकेटर वहाँ पे लगाना है। यहाँ पे देखिए आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हाथ से ड्रॉ करिए या पिवोट पॉइंट लगा दीजिए, उसमें फिबोनाची करना है। और वी वैप और आर एस आई और E M A nine on R S I इस तरीके से लगाना है। मैं एक बार वो पूरा सेटअप आपको करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो मैं आपको सीधे लिए चलता हूँ Trading View के चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे, और मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सब सेटअप लगाया हुआ था, फिर भी मैं ये सब सेटअप आपके सामने डिलीट कर देता हूँ। रिमूव ऑल इंडिकेटर, देखिए ये पूरा का पूरा क्लीन हो गया चार्ट। और रिमूव करने के बाद मैं दोबारा से ये सब सेटअप आपको लगा के दिखाता हूँ। तो ठीक है, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें एफ एक्स जो दिया है इंडिकेटर, ये टैब पे जाना है। बहुत जनों को ये पता है, लेकिन जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं ये दे बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको प्योर टाइप करना है खाली <clears throat> और ये प्योर स्टैंडर्ड लगा लेना है, ठीक है। दूसरा इंडिकेटर आपको यहाँ पे आर एस आई लगा लेना है और यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तीसरा इंडिकेटर यहाँ पे वी वैप लगा लेना है आपको और यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे इंडिकेटर तीन ही मिलते हैं फ्री में, अगर आपका फ्री अकाउंट है, पेड नहीं है तो, तो फिर भी कोई चिंता की बात नहीं है, मैं उसके भी आइडियाज़ बता देता हूँ आपको। यहाँ पे ये क्लिक करके मैं इसको सेटिंग में जाऊँगा और ये प्योर की जो सेटिंग है ट्रेडिशनल को फिबोनाची कर दूँगा। और यहाँ पे देखिए मैं ये लेवल भी कट कर देता हूँ और इसको मैं ब्लैक कलर दे देता हूँ और थोड़ा जाड़ा जाड़ा कर लेता हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये पिवोट को सेटिंग किया, आपने देखा। अगर समझा नहीं तो बार-बार उसको रिपीट करके वीडियो देखिए। फिर मैंने ये वी वैप के ऊपर क्लिक किया और सेटिंग में गया और वी वैप को आ, मैंने थोड़ा जाड़ा इसलिए किया क्योंकि वो क्लियरली समझ आए आ, कि ये वी वैप है। थोड़ा सा मैं कलर भी चेंज कर देता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। इस तरीके से वी वैप का भी मैंने सेटिंग आपको बता दिया है। कुछ भी छेड़छाड़ बाकी मत करिए, खाली मैंने कलर और उसकी जो जाड़ी है वो चेंज करिए। इसमें आर एस आई में भी वहाँ पे जाके आप ऊपर क्लिक करिए वहाँ पे और सेटिंग पे जाइए और ये चौदह का ही डिफ़ॉल्ट आर एस आई आपको रखना है। और ये जो मैं सेटिंग कर रहा हूँ ये थोड़ा सा इसको जाड़ा कर लेता हूँ। और जो अपर बैंड है हमें सिक्सटी का ही लगा लेना है और लोअर बैंड जो है हमें फोर्टी का लगा लेना है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से मैंने क्लियरली आपको आ, सब सेटअप करके बताया है। अब इसमें जो है ZERO Loss Strategy में ये आरएसआई के ऊपर हम ई एम इसलिए लगाते हैं कि कंफर्मेशन आ जाए। तो आरएसआई के ऊपर कैसे ई एम ए लगाते हैं उसके लिए मैं ये, ये आरएसआई पे जाके राइट क्लिक करना है आपको और ये देखिए ऐड इंडिकेटर ऑन आरएसआई यहाँ पे लिखा है। तो वहाँ पे जाके मैं मूविंग एवरेज टाइप करता हूँ तो ये ई एम ए आ जाता है। देखो मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, तो इसको मैं क्लिक कर दे, देता हूँ तो ये लग जाता है। अब मेरा ये पेड़ है तो इसके लिए चौथा भी इंडिकेटर लग गया। लेकिन अब यहाँ पे आपको वो भी सेटिंग करके बताता हूँ मैं कि अगर चौथा आपको नहीं लगा है तो उसको क्या कर सकते हैं। इसको नाइन है तो नाइन ही रखना है। कोई लोग ट्वेंटी का यूज़ करते हैं तो आप आपके स्टॉक के हिसाब से आप उसको ट्राई करिए, लेकिन मैं नाइन का ही रखूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से <coughs> ये सेटअप हो गया है फ्रेंड्स। और ये सेटअप से आज हमारे लोगों ने बहुत सारा प्रॉफिट अर्न किया है। अगर हम देखें ये स्ट्रेटजी वर्क की थी क्या नहीं की थी, पहला वीडियो मैंने आपने देखा है, ये मैंने ये मैंने अज्यूम करके ये मैं बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे वी वैप नहीं लगता है इसको, तो हम इसमें दूसरा कौन सा तो भी स्टॉक ले लेते हैं। आप जो बताओ वो स्टॉक हम यहाँ पे ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल कोटक बैंक ले लेंगे, नहीं तो हमने आज कौन सा ट्रेड लिया था? हमने आज लिया था कोटक में। हम डायरेक्टली टेलीग्राम पे जाके देखेंगे। हमने दो तीन ट्रेड लिए थे आज, तो उसमें से बहुत सारा प्रॉफिट, प्रीमियम जो फ्री वाला ग्रुप है वहाँ पे बहुत सारा प्रॉफिट लोगों ने कमाया। ये देखिए यहाँ पे ये कैंडल पे जैसे ही इसने ये देखिए पिवोट के ऊपर है और ये आरएसआई के भी ऊपर है और ये आ, इसके ऊपर क्लोज दिया है इसने, तो इस कैंडल के ऊपर हमने बाय किया और ये पूरा राइड हो गया है। तो इस तरीके से आ, मैं आपको ये भी लगा के दिखाता हूँ। तो, तो वो वीडियो देखिए, मैं उस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा, तो क्योंकि वो वो ये वीडियो का हमारा ये सब्जेक्ट नहीं है। तो भी यहाँ पे वन एस टू फाइव से भी ज़्यादा रिस्क रिवार्ड हमें मिला है फ्रेंड्स। तो वो स्ट्रैटेजी मैंने सिर्फ ये ये पॉइंट देखिए कि मैंने ये कैसे लगाया है, बराबर। अब यहाँ पे आपको चार इंडिकेटर का जो प्रॉब्लम आ रहा है वो भी मैं लास्ट में बना बताऊंगा कि किस तरीके से उसको सॉल्व करते हैं। नहीं तो आप भी बता दे, देता हूँ कि अगर यहाँ पे अगर आपको नहीं लग रहा है इंडिकेटर तो ये ये में मत लगाइए और आर एस आई खाली फोर्टी के ऊपर होना चाहिए। ये देखिए पहले मैं स्ट्रैटेजी पूरी बता लेता हूँ और आपको फिर बाकी की चीज़ें बताता हूँ। तो इंडिकेटर का सेटअप कैसे करना है वो भी मैंने बता दिया आपको। यहाँ पे अभी सेल एंट्री सेटअप देखिए, इसके बाद वो आपको पता चलेगा। यहाँ पे सेल करते समय हमें क्या करता है कि करना है कि कैंडल का क्लोज होना चाहिए बिलो रेजिस्टेंस और पिवोट, पिवोट के नीचे क्लोज होना चाहिए कैंडल। ऊपर से ये ऐसा गिरता आया आ रहा है और ये जो समझो पिवोट या जो भी है इसके नीचे कैंडल क्लोज होनी चाहिए, ठीक है, या इसके नीचे कैंडल रहनी चाहिए, क्लोज कैंडल इसके नीचे रहनी चाहिए। R S I must be below E M A. अगर आपको चौथा इंडिकेटर नहीं लगाने को आ रहा है तो वो फोर्टी के या सिक्सटी, सॉरी बिलो सिक्सटी रहना चाहिए, ऐसा आप पकड़ लीजिए। यहाँ पे अगर ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट कैंडल जो होगी, ब्रेकआउट कैंडल यानी जो वी वैप है और ये वी वैप को नीचे की तरफ ऐसा कैंडल ब्रेक कर देती है तो इस कैंडल को हम ब्रेकआउट कैंडल कहते हैं। और ये must close below the V WAP in five minute. तो मैंने पंद्रह मिनट का ये झंझट ही हटा दिया, कन्फ्यूजन बहुत लोगों को हो रहा था, तो डायरेक्टली सिर्फ फाइव मिनट ही देखिए आप, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद हमने कंफर्मेशन चाहिए कि एंटर अब above the sorry enter below the breakdown candle. तो यहाँ पे ये बिलो uh, आप रीड करिए, बिलो द ब्रेकडाउन कैंडल, तो इसके बिलो हमें एंटर करना है। तो इस तरीके से ये होना है। देखिए कि जो भी कैंडल क्लोज हुई है वो वी वैप के नीचे क्लोज होनी चाहिए और वो क्लोज जो है रेजिस्टेंस या पिवोट के नीचे होना चाहिए, उसके नीचे कोई सपोर्ट ना हो नज़दीक में, तो ये देखना है हमें। और जो कैंडल है वो ब्रेक डाउन जिसने किया है वो कैंडल के लो के नीचे आपको ऑर्डर लगाना है। जैसे कि ये कैंडल खत्म हो गई, क्लोज हो गई और ऊपर दूसरी कैंडल के ऊपर जा रही है तो उधर ऑर्डर नहीं लेना है आपको, इधर ही ऑर्डर लगा के रख देना है आपको और वेट करना है ऑर्डर एग्जीक्यूट होने का, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं ये चार्ट पे भी दिखाता हूँ आपको डायरेक्टली।
तो यहाँ पे कुछ अभी आज तो मार्केट बुलिश था, तो कौन से स्टॉक आज ले सकते हैं, मैं लेटेस्ट वाला दिखाता हूँ। हम क्या करेंगे, कोई बेरी स्टॉक मिलता है क्या देखेंगे। स्टॉक सिलेक्शन की वीडियो देखिए वहाँ पे, और मैंने वहाँ पे स्टॉक सिलेक्शन कैसा करना है वो बताया है। तो वो ज़्यादा वॉल्यूम वाले स्टॉक सेलेक्ट करना है आपको, और वो वहाँ पे ये स्ट्रेटेजी का वीडियो है खाली। तो यहाँ पे देखिए ये चार स्टॉक ही डिक्लाइन बोल रहा है आज। तो इसमें पहला कौन सा स्टॉक है, रिलायंस। चलिए हम रिलायंस ले लेते हैं। तो यहाँ पे रिलायंस को मैं टाइप करूँगा। तो देखिए आज ये रिलायंस पे यूज़ हो सकता था क्या ये स्ट्रेटेजी, तो हम देखते हैं कि क्या हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये कैंडल जो है ये वीवैप के नीचे क्लोज करी है, लेकिन ये आरएसआई के नीचे नहीं था, बराबर, लेकिन पिवोट के नीचे है। तो तीन में से एक एक आध कंडीशन कम ज़्यादा भी हो रही है चार में से, तो भी यहाँ पे चल सकता है। तो मैंने आपको दूसरी कंडीशन क्या दी है कि अगर आप ई एम ए नहीं लगा सकते हो चार इंडिकेटर की वजह से, तो यहाँ पे आपको देखना है कि आर एस आई सिक्सटी के तो नीचे है कि नहीं, बराबर है, सिक्सटी के नीचे होना चाहिए और डिक्लाइनिंग नीचे जा रहा है ऐसा होना चाहिए। तो यहाँ पे भी आप ट्रेड लग ले सकते हो। या आप अगर ई एम आई का ही यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे आपको शॉर्ट सेल कब करना है। ये कैंडल देखिए, ये ये कैंडल ई एम आई के नीचे भी है और पिवोट के नीचे भी आ गई है, और पूरी की पूरी कैंडल क्लोज नहीं तो पूरी की पूरी कैंडल ये वीवैप के नीचे आ चुकी है। तो यहाँ इसके यहाँ इसके नीचे आप ट्रेड ले सकते हो, पहला ट्रेड जो एग्रेसिव ट्रेडर्स है, और ये पिवोट के ऊपर आपका स्टॉप लॉस रहेगा, और यहाँ पे जो टारगेट रहेगा आपका वो नेक्स्ट पिवोट लेवल रहेगा या जो भी नेक्स्ट सपोर्ट लेवल रहेगा। तो ये देखिए वन एस टू टू का हमारा टारगेट यहाँ पे अचीव हो चुका है। अगर यहाँ पे आप एग्रेसिव ट्रेडर नहीं हो, कंजर्वेटिव ट्रेडर हो, तो इस कैंडल के ऊपर का ये हाई पे स्टॉप लॉस लगाइए, इस कैंडल के लोग तोड़ने पे आप एंट्री करिए, और पहला टारगेट जो रहेगा वो रहेगा लगभग 12 पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। तो 12 पॉइंट मिल रहे हैं तो यहाँ पे आपको वन एस टू टू का लगभग रिस्क रिवार्ड मिल चुका है। इसके बाद अगर नेक्स्ट पिवोट का भी आप टारगेट लगा लेते हो तो भी ये देखिए हम थोड़ा बफर रख के लगाते हैं <clears throat> तो भी ये देखिए हमें पूरा दूसरा भी टारगेट अचीव हो चुका है। यानी वन एस टू फोर का रेशो हमें आज का ही ताज़ा ताज़ा उदाहरण मैं दे रहा हूँ, रिलायंस में अचीव हो चुका है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, तो मैंने बता दिया है कि कहाँ पे एंट्री लेना है, कहाँ पे टारगेट लगाना है और स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। उसके भी ऑप्शन सभी मैं बता देता हूँ एक बार आपको <clears throat> कि यहाँ पे देखिए, वो ट्रिक मैं लास्ट में बताता हूँ। स्टॉप लॉस जो है तो ये ब्रेकआउट, जो ब्रेकआउट की कैंडल इसके लो के नीचे लगाइए, सॉरी हाई के नीचे लगाइए। मैंने ये <clears throat> ये पेज यही करता हूँ, थोड़ा सा एडिट नहीं हुआ है। तो मैंने डायरेक्टली आपको यहाँ पे इस पे ही बताया कि ये आपको क्या कर, चार्ट पे ही बता रहा हूँ आपको कि आपको इसके जो कैंडल के नीचे आप लो के नीचे शॉर्ट कर रहे हो उस कैंडल का हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगाइए। अगर अगर कोई आप कंजर्वेटिव ट्रेडर हो तो प्रीवियस कैंडल के ऊपर लगा सकते हैं या पिवोट के ऊपर भी यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा सकते हो। इस तरीके से आपको वहाँ पे काम करना है। और टारगेट जो रहेगा, टारगेट की भी चार टाइप है। एग्जिट कैसे होंगे आप, एक तो अगर आपके अपोज में ट्रेड गया तो आप स्टॉप लॉस हिट होके एग्जिट हो जाओगे, नहीं तो आप वन एस टू टू का टारगेट क्लियरली रख लीजिए और उसका इंतज़ार करिए। नहीं तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पे कि आप नेक्स्ट पिवोट का टारगेट लगा सकते हो और फिर दूसरा टारगेट जो होगा वो नेक्स्ट पिवोट का लगा सकते हो, यानी सपोर्ट जो हाथ से ड्रॉ करो या यहाँ पे करिए। तो मैंने यहाँ पे आपको ये कोई क्वेरी भी आपका सॉल्व कर दिया है। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट बात कि ये बहुत जन पूछ रहे हैं कि हमारे को प्रॉब्लम आ रहा है, इसके नीचे कैसे ऑर्डर लगाना है। तो ये देखिए, ये ये लोग के नीचे कैसे ऑर्डर लगाना है, तो ये लोग है तो इसके नीचे बफर रख के हमने ऑर्डर लगा दिया, लेकिन ये कैंडल फिर दोबारा से ऊपर चली गई थी, तो यहाँ पे हमें वेट करना है यहाँ पे ऑर्डर लगा के। तो ये स्टॉप लॉस ऑर्डर बोलते हैं इसको। यहाँ पे जाइए और स्टॉप लॉस ऑर्डर, अगर समझो ब्रैकेट ऑर्डर कवर ऑर्डर किसी ब्रोकर के पास नहीं है तो भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो उनको क्या वहाँ पे क्या करिए, आप नॉर्मल सेल ऑर्डर लगा लीजिए, तो मार्जिन भी ज़्यादा नहीं होगा यार, रिस्क नहीं रहेगी आपकी, तो क्वांटिटी उस हिसाब से आप कर एडजस्ट कर लीजिएगा। और वहाँ पे नॉर्मल ऑर्डर लगा दीजिए और नॉर्मल स्टॉप लॉस ऊपर लगा दीजिए सेल ऑर्डर, और बाय ऑर्डर नॉर्मल यहाँ पे लगा लीजिए, तो ये भी आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन ऑर्डर हमें इसके लो के नीचे ही लगानी है। अगर समझो इसमें क्या प्रॉफिट होता है फ्रेंड्स, कि अगर मार्केट हमने यहाँ पे ये लो के नीचे हमें सेल करना है, अगर मार्केट नीचे आया ही नहीं, समझो अभी हमें सेल यहाँ पे करना है इसके ये कैंडल के नीचे बफर रख के, ठीक है, लेकिन ये कैंडल दूसरे कैंडल पे मार्केट नीचे आया ही नहीं, वो तो ऊपर चला गया। तो यहाँ पे ऑर्डर हमारी नॉर्मल ऑर्डर में हम ऐसे नीचे या ऊपर सेल करते वक्त प्राइस के नीचे या बाय करते वक्त तो प्राइस के ऊपर यहाँ पे ऑर्डर लगा सकते हैं फ्रेंड्स। तो जैसे ही हम यहाँ पे ऑर्डर लगा लेंगे, अगर मार्केट ऊपर जाता है, हमारे अपोजिट में जाता है, तो ये ट्रिक कितनी ज़बरदस्त काम करेगी देखिए फ्रेंड्स। अगर मार्केट हमारे अपोजिट में जाता है तो हमारे ऑर्डर तो हिट हुई ही नहीं, तो ये ऊपर भी गया मार्केट, तो हमारा लॉस क्या होगा, नहीं के बराबर होगा या जीरो लॉस होगा, ठीक है फ्रेंड्स, बराबर। अगर समझो ये मार्केट हमारी दिशा में आया और हमारे ऑर्डर तोड़ी, तो हमने ऑर्डर ही ऐसी ऐसी जगह पे लगाई है कि नेक्स्ट पीरियड का तो हमें टारगेट कम से कम मिलना ही चाहिए। तो नेक्स्ट पीरियड का टारगेट नंबर वन, उसके आगे का टारगेट नंबर टू लगा लीजिए, या आप रिस्क रिवार्ड से भी, आर आर से भी आपका टारगेट लगा सकते हो। आप किस टाइप के ट्रेडर हो उस हिसाब से आप यहाँ पे स्ट्रैटेजी को डेवलप कर सकते हो। बिल्कुल आप यहाँ पे थोड़ा सा एडिट करके आपके हिसाब, और यहाँ पे कॉमन सेंस भी आपको यूज़ करना पड़ेगा कभी कभी। अभी समझो यहाँ पे ये पिवोट जो है बहुत नज़दीक अगर यहाँ पे रहेगा तो शॉर्ट करने का कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे सपोर्ट जो है नज़दीक नहीं होना चाहिए उसके। तो ये थोड़ी सी छोटी छोटी बातें हैं, इसको आप ध्यान में ज़रूर रखेंगे फ्रेंड्स। तो मैंने ये ट्रिक भी बता दी है और कुछ आपके जो क्वेरीज हैं वो भी हम सॉल्व कर लेते हैं। रूल तो आपको पता है कि जिस तरीके अगर मुंह अच्छा हो तो आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए लेके जाना है और start with small quantity, if continue profit then can increase. तो हम क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी यहाँ बताया कि यहाँ पे हमने ये देखिए, हमने अगर यहाँ पे शॉर्ट किया है इस कैंडल के लो पे तो एग्रेसिव ट्रेडर, तो यहाँ पे हमने एक लॉट लिया या जो भी क्वांटिटी है आपके रिस्क रिवार्ड के हिसाब से। दूसरा इसके नीचे और हमने ले लिया, तीसरा ये पिवोट के नीचे भी अगर शॉर्ट होता तो यहाँ पे भी हमने ले लिया। तो देखिए अगले पिवोट का भी टारगेट हमें अचीव हो चुका है। तो इस तरीके से मैंने फॉर एग्जांपल आपको बता दिया है मार्केट में जो आज का ट्रेड है वही बता दिया है। तो बिल्कुल फ्रेंड्स इसका आपको बहुत सारा फ़ायदा हो सकता है। मैं आपके कुछ लोगों के डाउट भी थे तो वो भी मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो इस तरीके से मैंने जैसे बताया है वैसे शॉर्ट सेलिंग में आपको पिरामिडिंग करना है। जैसे जैसे मार्केट नीचे जाता है वैसे वैसे आपको शॉर्ट पिरामिडिंग करना है। पिरामिडिंग का एक बड़ा कोर्स है और बड़ा सब्जेक्ट है, वो किसी और दिन हम उसको भी देखेंगे। इसके बाद क्वेरी जो पूछी थी, पूछी गई थी मुझे कि इसमें मैंने ये क्वेरी सॉल्व करने की भी कोशिश करी है कि इंडिकेटर सेटअप में Trading View में सिर्फ तीन इंडिकेटर लगते हैं और हमारे ये स्ट्रैटेजी के लिए चार लग रहे हैं, जैसे कि ये पिवोट पॉइंट है। अभी यहाँ पे जो पिवोट पॉइंट है ना फ्रेंड्स, इसको हाथ से आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लीजिए तो बाकी के तीन इंडिकेटर ऑटोमेटिक लग जाएंगे, बराबर। ये अगर आपको नहीं चाहिए तो ये जो ई एम ए है आर एस आई पे वो मत यूज़ करिए। और यहाँ पे आप क्या करिए कि यहाँ पे अगर आप 60 के नीचे आर एस आई डिक्लाइन हो रहा है, 60 के नीचे है और नीचे आ रहा है वो, ये समझो ये 60 का लेवल है और आर एस आई ऐसा ऐसा नीचे आ रहा है, तो यहाँ पे आप शॉर्ट कर सकते हो। इस कंडीशन को नाइन ई एम ए लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर फ्रेंड्स आपको फिर भी चार इंडिकेटर चाहिए ही चाहिए और चार से भी ज़्यादा चाहिए, फ्री इंडिकेटर तीन ही फ्री अकाउंट में Trading View में तीन ही इंडिकेटर मिलते हैं, आपको तीन से ज़्यादा चार पाँच छः सात ऐसे इंडिकेटर चाहिए और पेड वर्जन जैसे आपको फैसिलिटी चाहिए तो मुझे कमेंट में बताइए कि हमें वो तीन इंडिकेटर से भी ज़्यादा हम लगा सके, ऐसा Trading View का हमें जो पेड Trading View के जो फीचर है कुछ फीचर वो यहाँ पे हमें ऐड करने हैं, तो मुझे कमेंट में बता दीजिए, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा और बहुत आसानी से आप तीन से ज़्यादा इंडिकेटर वहाँ पे लगा सकते हो। तो बिल्कुल उसका भी वीडियो मैं आपको दे दूंगा फ्रेंड्स, लेकिन कमेंट करिए। भगवान मांगने से सब कुछ मिलता है, भगवान से भी आप जो भी मांगोगे देता है, लेकिन हम मांगते नहीं है, हमें जो चाहिए वो छोड़ के हम अलग ही कुछ मांग लेते हैं तो वो अलग ही मिलता है हमें। तो बिल्कुल आप कमेंट करिए और फ्रेंड्स आपके हर कमेंट का मैं रिस्पेक्ट करता हूँ और बिल्कुल आपके उसका आंसर भी देने की कोशिश करते रहता हूँ। तो देखिए अभी यहाँ पे हमारा दिनेश गायकवाड़ जी है, इन्होंने देखिए यहाँ पे पिछला जो पार्ट वन था वहाँ पे उन्होंने क्वेरी पूछी है। क्या क्वेरी पूछी है? तो उन्होंने पहला क्वेश्चन पूछा है कि how to use nine E M A in R S I. आप रिवाइंड करके देखिए यही वीडियो मैंने स्टार्ट में ही बता दिया है कि नाइन ई एम ए कैसे आर एस आई पे यूज़ करना है। तो बिल्कुल ध्यान से बारीकी से देखिए, मैंने आपकी क्वेरीज का पहले ही जवाब दे दिया है, दे दिया है। उसके बाद गायकवाड़ साहब ने पूछा है कि can we use same strategy in Nifty and bank Nifty as will not able to apply V WAP. तो बिल्कुल यहाँ पे फ्रेंड आप यहाँ पे लगा सकते हो, वी वैप ना लगाते हुए भी, सॉरी बैंक निफ्टी और निफ्टी में कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपके ब्रोकर का प्लेटफॉर्म यूज़ करना पड़ेगा। और फ्यूचर अगर समझो आपको बैंक निफ्टी या निफ्टी में करना है तो निफ्टी का वहाँ पे फ्यूचर का चार्ट आप लगा लो और फ्यूचर के चार्ट लगाने लगाने के बाद वहाँ पे वीवैप आपको लग जाएगा, क्योंकि फ्यूचर में वॉल्यूम होता है और क्या जो कैश इंडेक्स होता है उसमें वॉल्यूम नहीं होता, तो उसके वजह से वो दिखता नहीं है। लेकिन वहाँ पे आप लगा सकते हो। इसका भी अगर वीडियो चाहिए तो मैं बना देता हूँ, लेकिन वो बनाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे आप जाइए, खाली नाइन ई में नहीं मिलेगा तो मैं वहाँ पे आपको शॉर्ट सेलिंग की स्ट्रैटेजी भी बता चुका हूँ कि आर एस आई सिक्सटी से नीचे डिक्लाइन हो रहा है। ये क्राइटेरिया यूज़ करके आप बिल्कुल वहाँ पे अच्छे खासे मुनाफे कमा सकते हो फ्रेंड्स। तो बिल्कुल ये सवाल का भी मैंने जवाब आपको दे दिया है। जैसे आप जीरोधा, अलाइस ब्लू, आस्था जो भी है आपका ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाइए वहाँ पे, और वहाँ पे आप वी वैप लगा सकते हो फ्यूचर पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी तरीके से वहाँ पे कितना भी इंडिकेटर भी लगा सकते हो आप, खाली आर एस आई पे नहीं आएगा। लेकिन अगर I Q chart use करोगे आप जीरोधा का तो आर एस आई पे भी इंडिकेटर वहाँ पे भी बनता है। अगर वो वीडियो भी चाहिए तो मैं शॉर्ट वीडियो उसके बारे में बता दूँ, लेकिन कमेंट के मुझे बताइए कि क्या करना है, आप जो बोलोगे वही होगा। ठीक है, तो all conditions fulfil gap up and gap down situation can we ride on trade और avoid as the chance of high volatility. ये देखिए इसमें गैप अप हो गैप डाउन हो इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, वी वैप भी उसी तरीके से काम करता है। तो बिल्कुल आप चिंता ना करें, गैप अप गैप डाउन भी होता है तो भी आप उसी तरीके, मैं फॉर एग्जांपल बता देता हूँ इधर। अभी समझो ये ये यही देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, गैप अप नहीं हुआ है ना, ये नाइन पंद्रह नहीं, यहाँ पे नहीं हुआ है। अब यहाँ पे ये ये भी एग्जांपल ठीक नहीं है, गैप अप कहाँ पे हुआ है, ये देखिए यहाँ पे ये गैप अप हुआ है बराबर, ये ये पिवोट के ऊपर भी क्लोज हुआ है अब, लेकिन ये दूसरा पिवोट ऊपर आ रहा है, इसलिए यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे। और आरएसआई के भी आ, ये ऊपर है वैसे तो बराबर, तो यहाँ पे हमें वेट करना पड़ेगा ये कैंडल ऊपर क्लोज होने का। तो आरएसआई ये जो है ये कैंडल वी वैप के भी ऊपर क्लोज हुई है और आरएसआई भी ये कैंडल को आ, इसके ऊपर है, किसके ईएमए के ऊपर है, और 60 की भी अगर कंडीशन करोगे तो वो ऊपर है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको इसके हाई ब्रेक पे आपको एंट्री लेनी है। तो ये कैंडल का हाई ब्रेक हुआ ही नहीं, ये नीचे आया है, तो हमारी एंट्री यहाँ पे फॉल्स सिग्नल से हम बच जाएंगे। इस तरीके से मैंने वो भी बता दिया है। तो यहाँ पे देखिए, तो अगर आपने आप स्टूडेंट हो तो आपको ये सब कुछ पता होगा, मैंने अच्छे तरीके से वो बताया है। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे बन चुका है और इस इस हाई के ऊपर आप ट्रेड करोगे तो ये देखिए बूम, तो हाँ, वहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल भी बना था। तो Technical Analysis आपको आना चाहिए, उस बेस पे वो करते हैं। लेकिन अगर आपको आता भी नहीं है तो इसके हाई के ऊपर का ऑर्डर लगा लीजिए, बात खत्म हो गई। तो इस तरीके से अभी गैप अप कितना भी होने दीजिए, आ इसको नहीं कुछ फर्क गिरता है। तो ये स्ट्रैटेजी फिर भी आप यूज़ कर सकते हो, गैप अप ओपन हो या गैप डाउन ओपन हो। अभी देखिए ये गैप अप ओपन है, लेकिन इसके ऊपर वी ऐप के क्लोज हुआ ही नहीं हो। देखिए ये कैंडल वी ऐप के नीचे क्लोज हुआ है, गैप अप ओपन ओपन होके ये आर एस आई भी नीचे आया है, देखिए बूम नीचे हमारा मिला है। और ऐसा ये दिमाग से ही निकाल दीजिए कि कोई होली ग्रेल स्ट्रेटेजी होती है, इस स्ट्रेटेजी की भी कोई ड्रॉबैक्स है, लेकिन ये अगर हमें पचास परसेंट भी अगर एक्यूरेसी इस स्ट्रेटेजी से मिलती है तो भी हम रिस्क रिवार्ड के हेल्प से, मनी मैनेजमेंट के हेल्प से 200 से 300 परसेंट हम प्रॉफिट कमा सकते हो आ, कमा सकते हैं। और हमारे कमांडोज ने इस स्ट्रेटेजी का बैक टेस्ट किया है तो वहाँ पे उनको पता चला है कि कम से कम 70 से 80 परसेंट ज़्यादा इसकी एक्यूरेसी होती है। तो बिल्कुल स्टॉप लॉस हिट होने से मत डरिए फ्रेंड्स, हमें हमें पता रहना चाहिए कि हमारा इतना लॉस होने वाला है, ये कंसिडर करके ही हमें इन ट्रेड में एंटर करना है। अगर आपको वो लॉस कंसिडर करना ही नहीं है, स्टॉप लॉस आपको आपको लगता है कि हिट होना ही नहीं चाहिए, तो आप ट्रेडिंग छोड़ दीजिए फ्रेंड, आप जॉब कर लीजिए। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होगा ही होगा। अगर कोई दुनिया का ट्रेडर बोलता है कि मेरा स्टॉप लॉस कभी भी हिट नहीं होता तो वो झूठ बोल रहा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी बात में सही लग रही है तो आप कमेंट करिए, यस सर हमने हमें ये अनुभव आया है। बिल्कुल इस तरीके से कमेंट करिए, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे, जितने ज़्यादा लाइक आएंगे, उतना मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा और इससे भी अच्छी अच्छी स्ट्रैटेजी मैं आपके लिए ला सकता हूँ। उसे मैंने दिनेश गायकवाड़ जी का ही क्यों लिया है कमेंट, क्योंकि उनके सभी क्वेश्चन वहाँ पे जो क्वेरीज हैं, मैक्सिमम क्वेरीज वहाँ पे आई है। यहाँ पे देखिए उन्होंने ऐसा पूछा है कि there any screener to search such stock so that we will run same periodically within the day time so that what, इनको पूछना है कि इसका कुछ स्क्रीनर अवेलेबल है क्या। ऐसा रेडीमेड स्क्रीनर तो नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन आप चार्ट इंक डॉट कॉम पे अगर जाओगे तो वहाँ पे यहाँ पे बना सकते हो फ्रेंड्स।
बराबर है। अगर वो कैसे बनाना है वो भी चाहिए तो वो भी कमेंट करिए, बराबर। लेकिन वो मैक्सिमम लोगों की रिक्वायरमेंट चाहिए, क्योंकि मैं अगर वो वीडियो बनाऊंगा तो कुछ जो हाई जो जो ज़्यादा अनुभव वाले लोग हैं, जो अच्छे खासे सीखे हुए technical indicator sorry technical analysis जिनको आता है, उन लोगों को वो वीडियो बोर हो जाएगा। तो आप वो बहुत सिंपल है, तो वहाँ पे चार्टिंग पे जाके थोड़ा सा ट्राई करिए, आपको ये स्ट्रैटेजी वहाँ पे बना सकते हो। हाँ, एक आध कंडीशन उन्नीस बीस हो जाएगी अगर समझो ये में नहीं लग रहा है आरएसआई के ऊपर, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया है अगर पार्ट वन की स्ट्रैटेजी चाहिए तो आपको आरएसआई फोर्टी के ऊपर चाहिए, अगर पार्ट सेलिंग के लिए चाहिए तो आरएसआई सिक्सटी के नीचे चाहिए डिक्लाइन ऐसा, तो बस ख़त्म बात। इस तरीके से आप वहाँ पे इंडिकेटर बना सकते हो। तो दिनेश गायकवाड़ जी, आपने क्वेरी पूछी इसलिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। और हम देखते हैं और कुछ क्वेरी है। पटेल साहब ने यहाँ पे भी पूछा है कि dear sir, buy CO in Zerodha we can trail the stop loss, we can modify order, please guide. ये इनका पूछने का ये कि सी ओ बी ओ नहीं लगता है तो क्या करना है, तो आपको नॉर्मल ऑर्डर लगाइए और नॉर्मल से ही स्टॉप लॉस के लिए नॉर्मल सेल ऑर्डर लगाइए, और टारगेट के लिए अगर आप बाय कर रहे हो तो टारगेट के लिए सेल ऑर्डर लगा लीजिए नॉर्मल, तो ये हो जाएगा। भावना भावना मैम ने पूछा है कि how to draw moving average on RSI, तो मैंने ये बता दिया है, थोड़ा वीडियो पीछे ले रिवाइंड करके ये देख सकते हो। कृतिका मैम ने पूछा है कि सर पिवोट स्टैंडर्ड लगाना है या फिबोनाची लगाना है, प्लीज़ एक्सप्लेन। मैंने पिछले भी वीडियो में बताया था कृतिका मैम, तो यहाँ पे फिबोनाची का ही पिवोट हमें लगाना है, ठीक है। उसके बाद संदीप सर ने पूछा है कि आरएसआई पे नाइन ईएमए का क्या काम है और क्यों ईएमए लगाया गया है, जबकि इस स्ट्रैटेजी में इसका कोई अलग व्यू नहीं बताया गया है, और प्लीज़ कंफ्यूजन दूर करें कि आखिर आरएसआई नाइन ईएमए के का एक दूसरे से क्या संबंध है। तो यहाँ पे मैं संदीप जी आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने क्वेरी पूछी। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आरएसआई जब नाइन ईएमए के पीछे ऊपर जाता है, इसका मतलब नाइन ईएमए यानी क्या है, पिछले नौ दिनों का एवरेज है। तो नौ दिनों के एवरेज को आरएसआई ब्रेक कर रहा है, यानी आरएसआई बुलिश कंडीशन में आ रहा है, तो हम हमें ये कंफर्मेशन मिल जाता है कि हम बाय कर सकते हैं। अगर हम सेलिंग में है और आरएसआई अगर ये नाइन समझो ये ईएमए है, मैं कलर इसका चेंज करता हूँ, नहीं तो ये देखिए, तो ये यहाँ पे ये ईएमए है और आरएसआई इसको क्रॉस करके नीचे जा रहा है। इसका मतलब है पिछले नाइन नौ दिनों का एवरेज को आरएसआई क्रॉस नीचे की तरफ कर रहा है, यानी वो बेरिश में जा सकता है। तो ये कंफर्मेशन के लिए हमने लगाया है। ये कंफर्मेशन अगर आपको ईएमए पसंद नहीं आता या नहीं लगता है, या कुछ चार इंडिकेटर नहीं लगा पा रहे हो, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि आर एस आई सिक्सटी से नीचे डिक्लाइन हो रहा है, ऐसी कंडीशन आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने आपका भी सवाल का जवाब देने की कोशिश करी है। आप कमेंट में मुझे बताइए कि इस तरीके से सवाल जवाब क्वेश्चन आंसर के सेशन लेने चाहिए क्या, और वीडियो उस पर बनाना चाहिए क्या, अगर बनाना है तो किस प्रकार से बनाना चाहिए वो भी मुझे बताइए। I am not professional YouTuber, मुझे वो पता नहीं है कि किस तरीके से किया जाता है, लेकिन अगर आप गाइड करोगे तो उस तरीके से मैं कर लूँगा और आपको जो चाहिए उस तरीके से वीडियो भी हम बना बना लेंगे। इस तरीके से आज का यहाँ पे टॉपिक यहीं पे ख़त्म करते हैं। और आप जो नीचे यहाँ पे टेली टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक है, वहाँ पे आप जाके वहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कितने सारे यहाँ पे यहाँ पे प्रीमियम ग्रुप में सिग्नल भी देना शुरू हुआ है और रोज़ एक सिग्नल देता हूँ, जो मैं ट्रेड खुद करता हूँ वही यहाँ पे सिग्नल देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी आज का दिन क्या तारीख है, तीस तारीख है। तो देखिए यहाँ पे हमारा दिन एक अच्छे सुविचार से शुरू होता है, ये लोड हो रहा है, या फिर उसके बाद मैं आपको मोटिवेशनल देता हूँ, फिर आप यहाँ पे <clears throat> ध्यान कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं। ये ट्रेडर के लिए बहुत ही इसेंशियल है फ्रेंड्स। इससे हमारे हज़ारों लोग उनका दिन बहुत अच्छा जा रहा है और उनके कमेंट्स बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। फिर उसके बाद मैं वॉच लिस्ट भी यहाँ पे शेयर करता हूँ और मैं सब चार्ट शेयर करता हूँ कि किस तरीके से ट्रेड वहाँ पे करने होते हैं। आज का अगर आप देखोगे तो हमने ये आ, मैं, मैं गलती से यहाँ पे 21 की जगह जीरो वन की जगह जीरो हुआ था, लेकिन 824 के नीचे हमने शॉर्ट किया था और स्टॉप लॉस हमने 800 ये लगाया था। तो ये टारगेट जो दिए थे ये पूरे के पूरे टारगेट यहाँ पे आचे हुए। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे यहाँ पे लगभग साढ़े तेरह हज़ार के आसपास लोग हैं, बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे अमाउंट बहुत सारा पैसा कमाया है फ्रेंड्स। उसके बाद ये टारगेट देखिए सिक्स जीरो फाइव तक, यानी बहुत नीचे तक वो गया था और बहुत सारे ओपन मैंने बोला था तो ओपन टारगेट में भी बहुत सारे लोगों ने कमा लिया है। उसके बाद अगर एस बी आई के भी सारे टारगेट यहाँ पे अचीव हो चुके थे। ये चार्ट लोड हो रहा है तो थोड़ा नेट की स्पीड की वजह से हो रहा है। तो ये डॉक्टर रेड्डी के सभी टारगेट हमारे अचीव हुए थे। ये चार्ट पे आप जाके वहाँ पे कंफर्म कर सकते हो ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके। इसी में मैंने प्रीमियम, ये देखिए प्रीमियम कोर्स की भी लिंक दी हुई है और यहाँ पे प्रीमियम कोर्स यानी जो यूट्यूब पे सब सीरियली लगा के दिया है आपको कुछ भी यहाँ पे, क्योंकि क्या होता है कि कन्फ्यूजन बहुत सारे लोगों को होता है कि पहले वीडियो कौन सा देखूँ बाद में कौन सा देखूँ, तो वो कोर्स टाइप किया है। अगर आपको वो भी चाहिए तो वहाँ पे जाके आप डाउनलोड करके वहाँ पे क्लिक करके ही देख सकते हो, डाउनलोड करने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। तो बिल्कुल फ्रेंड्स, आपने इस तरीके से मुझे अच्छे तरीके से वीडियो में साथ दिया और पूरा शांति से सुना, इसलिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये यूट्यूब चैनल को आप पहले सब्सक्राइब करिए, मैं एक सेकंड रुकता हूँ, हाँ वही लाल बटन, थैंक यू. और वो बेल आइकॉन का बटन भी दबा दीजिए, हाँ बाजू वाला, थैंक यू फ्रेंड्स. तो बिल्कुल तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए, यूं ही खुशियाँ बांटते रहिए फ्रेंड्स। Bye bye now.